DekhBinaBreak.
Download TAK App.
CAA NRC के शोर के बीच केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और त्रिपुरा के ब्रू शरणार्थियों के प्रतिनिधियों ने एक समझौते पर हस्ताक्षर किया। कौन है ये ब्रू शरणार्थी और इस मौके पर देश के गृह मंत्री ने क्या कहा है, ये हम आपको बताएंगे। लेकिन पहले आप ये जानिए कि खबर क्या है। गृह मंत्री अमित शाह और त्रिपुरा के ब्रू शरणार्थियों के प्रतिनिधियों के बीच एक समझौता हुआ। इस मौके पर त्रिपुरा के सीएम बिप्लब कुमार देब और मिजोरम के मुख्यमंत्री जोरमथांगा मौजूद थे। इससे मिजोरम से ब्रू शरणार्थियों के संकट को खत्म करने और त्रिपुरा के मामले को निपटाने में मदद मिलेगी। अमित शाह ने बताया कि त्रिपुरा में लगभग 30,000 ब्रू शरणार्थियों को बसाया जाएगा। इसके लिए उन्हें 600 करोड़ रुपए का पैकेज दिया जाएगा। ब्रू शरणार्थियों को 30 से 40 फीट के plot के साथ 4 लाख का सावधि जमा, 2 साल के लिए 5,000 रुपए प्रति महीने की नकद सहायता और मुफ्त राशन मिलेगा।
एक के बाद एक उत्तर पूर्व की सारी समस्याओं का समाधान प्रधानमंत्री के नेतृत्व में जिस प्रकार से हो रहा है, इसमें भी उनके ही इनिशिएटिव से एक नए सिरे से वार्ता, नए सिरे से नेगोशिएशंस चालू हुए और उसमें अंत में समाधान ये हुआ कि सारे जो ब्रू रियांग परिवार हैं, जो आज लगभग 30,000 के आसपास होते हैं, वो सभी को त्रिपुरा में ही परमानेंट बसाने की व्यवस्था की जाएंगी, जिसमें मुझे आनंद है कि सभी ब्रू रियांग संगठनों ने सहमति दी है और मिजोरम और त्रिपुरा सरकार ने भी सहमति दी है। उनको वहां पर 40 बाय 30 फीट का एक आवासीय plot दिया जाएगा और समझौते के अनुसार 4 लाख रुपए की fixed deposit उनके परिवार के नाम पर की जाएगी। 5,000 रुपया प्रति माह नकद सहायता दी जाएगी। 2 साल तक पूरा राशन भारत सरकार की ओर से दिया जाएगा और मकान बनाने के लिए 1.5 लाख रुपया, 1.5 लाख रुपीस और उनको दिए जाएंगे, जिससे वो अपना मकान सम्मान के साथ बना सके।
दिल्ली में मिजोरम के मुख्यमंत्री जोरमथांगा ने बताया कि ब्रू नेताओं, त्रिपुरा सरकार और मिजोरम सरकार के साथ एक महत्वपूर्ण समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। ये 25 साल से चले आ रहे ज्वलंत मुद्दे को स्थायी रूप से हल करेगा। इस मौके पर त्रिपुरा के सीएम बिप्लब कुमार देब ने कहा है कि ये कदम ऐतिहासिक है।
जो पैकेज दिया गया है, जिस तरीके से 600 करोड़ रुपया का बंदोबस्त किया गया है और 2 साल तक सब व्यवस्था आदरणीय गृहमंत्री जी ने आपके सामने रखा। अभी इनको बसाना और अलग अलग क्लस्टर में रखना, ये त्रिपुरा सरकार अपने आप आइडेंटिफाई करके करेगी। इसके लिए एक समय दिया गया है, उस समय के अंदर हम लोग ये सब कर लेंगे। और मैं साथ ही साथ डॉक्टर हेमंत बिश्व शर्मा जी को, नेडा चेयरमैन, उनको बहुत बहुत बधाई दूंगा। इसमें त्रिपुरा में मेरा सरकार बनाने में भी उनका भूमिका थी और अब इस काम में भी उनका बड़े भूमिका है। और बाकी सब हमारे ब्रू leaders महाराजा प्रद्युत किशोर माणिक्य और एनसी देवबर्मा महोदय, मेवार कुमार जमातिया जो कि हमारे आईपीएफटी के लीडर है और मिनिस्टर्स भी है, इन लोगों ने भी इसमें भूमिका पालन की है। मैं सभी को बधाई दूंगा और जुरांग थंगा जी को भी बहुत बहुत बधाई है। न्यू ईयर में आपको बहुत बड़ी दोनों को एक जबरदस्त जो माननीय प्रधानमंत्री गृहमंत्री जी ने नॉर्थ ईस्ट को उपहार दिया है और पूरे देश में ये संदेश जाएगी जो ये जो सरकार है ये जनजातियों के साथ है।
1997 में पड़ोसी राज्य में हुई हिंसा के बाद ब्रू जनजाति के लोगों ने भागकर शिविरों में शरण ली थी। 22 साल से वो वहीं रह रहे हैं। वो भारत के बाहर से नहीं आए, बल्कि यहीं की जनजाति से हैं। इस जनजाति के लोग लंबे समय से अधिकारों की मांग कर रहे थे। चुनाव के दौरान इनके लिए अलग से बूथ भी बनाया गया था। ब्रू समुदाय त्रिपुरा, मिजोरम और असम में रहते हैं। 1995 में ब्रू और मीजो जनजातियों में हिंसक झड़प हुई थी। इसके बाद वो त्रिपुरा में शिविरों में रहने लगे। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.